Welcome to our channel the 4-Pack Family. आज की वीडियो में हम आपसे बात करेंगे weight loss के बारे में। weight loss सर्दियों में हमेशा ज़्यादा होता है क्योंकि आपका metabolism रेट हाई होता है, आपकी बॉडी आपकी थर्मो रेगुलेशन को बैलेंस कर रही होती है। मीन आपका टेम्परेचर, बाहर का टेम्परेचर बहुत हद तक ड्रॉप हो चुका होता है, तो उसको किस तरह से बैलेंस किया जाता है। बॉडी अल्लाह ताला की तरफ से, अल्लाह ताला ने ये निज़ाम बनाया हमारी बॉडी में कि वो किस तरह से बैलेंस हो रहा होता है हमारी बॉडी में, इसलिए हमारे एटीपी ज़्यादा लग रहे होते हैं, बॉडी की एनर्जी ज़्यादा हद तक कंज्यूम हो रही होती है। इसके लिए सबसे पहले आपको एक हैबिट चेंज करनी है। विंटर में सिर्फ इस एक हैबिट के चेंज करने से आप बहुत हद तक और बहुत तेज़ी से अपने वेट को कम करेंगे कि आप इसमें इन अ मंथ आप फाइव के जी तक अपना वेट लूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ही ईजी और आसान सी टिप्स हैं। इसके लिए आपको कोई बेसिक डाइट पोर्शन, कोई डाइट चार्ट कुछ भी असेंबल करने की ज़रूरत नहीं है। आप सबसे पहले एक मॉर्निंग ड्रिंक लेना स्टार्ट करें, उसमें ज़ीरा zeera water हो सकता है, chia seeds हो सकते हैं, किसी भी तरह का गर्म पानी में आप लें। और गर्म पानी लेना सर्दियों में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्यू स्टेप्स अपनी डेली लाइफ में ऐड कर लें, चाहे आप ट्रेडमिल पे हों, चाहे आप वॉक घर में कर रहे हों, किसी भी तरह से आप कुछ स्टेप्स को अपने बॉडी में ऐड करेंगे तो वो बूस्ट अप हमारा metabolism हो जाएगा। Metabolism किस तरह से बूस्ट होगा, एक तो हमारी बॉडी को थर्मो रेगुलेशन के लिए लग रही है, काफ़ी हद तक एटीपी लग रहे हैं, जो हमारी स्टबन फैट है वो भी रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाती है। और हमारी बॉडी बाहर का टेम्परेचर बहुत हद तक ड्रॉप हो चुका होता है, बॉडी का टेम्परेचर ज़्यादा होता है, इसलिए हमें थोड़ी सी एफर्ट कम करनी पड़ती है as compare to summers. Winter में आप सिर्फ और सिर्फ ज़्यादा गर्म पानी पीना बहुत आसान होता है, आप गर्म पानी को अपनी बॉडी का हिस्सा बना लें। सर्दियों में बार बार गर्म पानी लेते रहें, गर्म पानी आपके लिए हर दर्जे इफ़ेक्टिव होता है। जितना ज़्यादा आप उसको लेंगे, आप आपके डेली वाइट वाटर की जो क्वांटिटी है वो भी पूरी हो रही है, आपकी बॉडी को मॉइस्चर भी मिलेगा, नरिशमेंट भी अच्छे तरीके से होगी। Protein रिच फूड को आप अपनी डेली पोर्शन का हिस्सा बनाएं, चाहे उसमें एग्स हो गए, दालें होंगी, गोश्त हो गया, किसी भी तरह से। रोटी को आपने ऑप्शनल रखना है। मैं सिर्फ आपको ये एक टिप बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा काम की है कि रोटी को आप एक टाइम पे लेके जाएंगे, उसके अलावा आपके पास ढेरों ऑप्शंस होते हैं। हम पाकिस्तानी इंडियन की ज़्यादातर ये सोच है कि रोटी नहीं खाई तो खाना नहीं खाया, लेकिन रोटी को आप एक टाइम पे लेके जाएंगे, आप बहुत जल्दी बहुत जल्दी लेडीज़ अपना वेट लूज़ करेंगे। ये बहुत ज़्यादा कंपलसरी होता है। ये भी मुझे मेरी एक फ्रेंड ने ट्रिक बताई थी, मैंने उसके बाद इस तरह से करना स्टार्ट किया तो बहुत जल्दी मेरा वेट लूज़ हुआ। आप सैलड ले सकते हैं, आप अपने लिए अच्छा सा एक फ्रूट बाउल रेडी कर सकते हैं, उसमें डिफरेंट जो भी आपको फ्रूट मिले उस सीज़न के आप ऐड ऐड अप कर सकते हैं। वेजिटेबल्स में आप साथ साथ Protein पोर्शन के तौर पे चने ऐड कर सकते हैं, बीन्स ऐड कर सकते हैं, लोबिया। और इसके साथ साथ इसके साथ साथ ये ईजी पीजी ऑप्शन मैंने आपके साथ Share किए हुए हैं। आप किसी भी तरह से Protein पोर्शन को ले सकते हैं। दालों में रिच क्वांटिटी में होता है हमारे पास Protein पोर्शन। Protein पोर्शन आपको कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा लेना है। कार्बोहाइड्रेट में हमारे पास रोटी के ऑप्शन में पास्ता आ जाता है, किनोआ आ जाता है, आपके पास डिफरेंट तरह के आप पोरिज बना सकते हैं।
Pudding बना सकते हैं। Protein का पोर्शन, फ्रूट का पोर्शन, वेजिटेबल्स का पोर्शन ये आपने लाजमी अपनी डाइट का हिस्सा रखना है थ्री टाइम में। और टू टाइम आपको स्नैक टाइम लेना है। उस टाइम में आप कोई भी एक खीरा इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा होता है हमारे weight loss के लिए। जो दालें हैं इनमें हमेशा ज़्यादा Protein होते हैं एज़ कंपेयर टू चिकन और मीट। चनों में भी ब्लैक चने तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। आप ओट्स का पोरिज बना सकते हैं, आपके पास बेहतरीन ऑप्शन हो। आपको हमेशा ब्राउन ब्रेड यूज़ करनी है। ब्राउन ब्रेड का एक स्लाइस आपके लिए इनफ होगा, आप टू पोर्शंस भी ले सकते हैं। कार्बोहाइड्रेट लेडीज़ आपको डेली फिफ्टीन परसेंट तक कंज्यूम करनी है। आपको कार्बोहाइड्रेट कम लेनी है, Protein का पोर्शन थर्टी परसेंट तक आप कंज्यूम कर सकते हैं। वेजिटेबल और फ्रूट्स को आपने फोर्टी परसेंट रखना है। मीन और Protein को आपने रखना है थर्टी परसेंट, फिफ्टीन फिफ्टीन परसेंट आपने रखना है हेल्दी फैट्स को और साथ साथ में कार्बोहाइड्रेट्स को। हर्बल टीज़ में chia seeds का आप लाजमी इस्तेमाल करें। chia seed हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। डिफरेंट न्यूट्रिएंट्स हमें इससे मिल जाते हैं, omega 3 fatty acid मिल जाते हैं। हम इसकी वजह से हमारी जो बॉडी डाइट की वजह से हम लो लो फील कर रहे होते हैं कि हमारा खाना अचानक से कम हुआ होता है तो हमें लो फील नहीं होता। और आपने ये नहीं सोचना आपका खाना कम हो गया, आपने उसमें हेल्दी चीज़ें ऐड कर देनी है। dinner के लिए आपके पास बेहतरीन डिफरेंट ऑप्शंस होते हैं। नट्स को आपने अपनी लाजमी हिस्सा बनाना है डाइट का। डेली के आप टू टू थ्री आलमंड्स भी ले सकते हैं। इसके साथ साथ आप किसी भी तरह से अखरोट ले सकते हैं, पिस्ता ले सकते हैं। आप इनको अपनी पुडिंग वगैरह में भी डाल सकते हैं, आप कुछ योगर्ट में डाल के यूज़ कर सकते हैं। डेट्स को योगर्ट में यूज़ करें। आपने शुगर को एक तरह से स्किप करना है। अगर आपसे शुगर मुकम्मल तौर पे स्किप नहीं भी हो रही तो आपने टेंशन नहीं लेनी, आप उसकी जगह पे जैगरी का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने उसको भी स्किप करते जाना है। लेकिन शुगर अगर आप weight loss करें आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन नहीं है बिल्कुल भी, बल्कि वो ऑप्शन ही नहीं हम कंसिडर कर सकते। फोर्टी परसेंट वेजिटेबल्स का पोर्शन रखेंगे, थर्टी परसेंट हम Protein का पोर्शन रखेंगे, फिफ्टीन परसेंट हेल्दी फैट्स में हमारे पास चीज़ आ सकता है, हल्का सा देसी घी आ सकते हैं, हम बारबेक्यू के लिए यूज़ करें या किसी भी तरह से, और फिफ्टीन परसेंट हम कार्बोहाइड्रेट ले सकते हैं। लेंटिल्स वाटर, zeera water बहुत बेहतरीन होता है हमारे स्टबर्न फैट के लिए, जो कि बिल्कुल भी कहीं पे नहीं जा रहा होता, बिल्कुल हिलजुल नहीं रहा होता। आप इसके अलावा लेंटिल सूप यूज़ कर सकते हैं। दालों का सूप हमारे लिए बेहतरीन क्यों होता है? क्योंकि ये अल्लाह ताला की तरफ से हमें दिया गया एक तोहफ़ा है। आप, आपको अप, अपना बेहतरीन देना है और किस तरह से देना है, slow and steady, obviously win the race. आपने थोड़ा थोड़ा एफर्ट इनपुट देते रहना है।